तो मैं हो सोमनाद और आप सब का स्वावत करता हूं मेरा चैनल गार्डेन और एजडी में दोस्तों आप इन सभी गुलदावरी के पौदों को देखका समझी सकते हैं कि पिछली वीडियो से आज का यह जो हम वीडियो का अब दे रहा है अब पहले बाले से ज्यादा यह सब कर चुक है अब देकर समझरे सबस्क्राइब कर चुक है अब ने दो हफ़त पहले फर्शंपस्पॉर्टिंग किः तो एक हफते पहले में इसको फार्ट फाइटिलाइजर दिया था तो देख सकते हैं उससे यह कितना डेवलब हुआ है दोस्तों आज हम इसको दूसरी बार फैटिलाइजर देंगे और इसी के साथ हम इसका फर्स्ट पिंचिंग भी करेंगे तो चलिए दोस्तों ज्यादा देना करते हैं वीडियो को सुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप में से कोई भी मेरे चैनल पर नए है तो जल्दी से जाईए सब्सक्राइब कर दीजिए और पास मेरे वेल आइकन को दबा कर और प्रक्लिक कर दीजिए ताकि मेरे दियो है हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे सबसे पहले और आप लोगों में से ज आप देख सकते हैं मेरे हर एक पॉर्ट की जो मीटी है वह थोड़ा सा भीगा हुआ है क्योंकि सुभा ही बारिस हुआ है आप मेरे गारन को देखकर भी समझ सकते हैं लेकिन अभी पूरा धूप निकला हुआ है तो दोस्तों आज हमको हमारी जो गुल्दा औरी की पौदे ह उनको हमें फाइटिलाइजर देना वारीजार तो इसका मतलम यह नहीं कि आप लेकर पाईटिलाइजर नहीं देंगे नहीं पहले वह आपको मना किये वन्सममें वह फाइडियसा कई दूस्थ फट्राइब कोई ठीकाना नहीं होता है कभी भी बारिस आजाता है तो अगर लोग लीकूट फैटिलाइजर देंगे तो इसमें जो पकड़ लेगा उसके उपर अगर बारी इसका पानी गिरेगा तो जितना भी लिकूट फैटिलाइजर अब देंगे वो पूरा सीधर नीचे से निकल जाएगा इसका कोई कामका नहीं रहेगा तो आज हम आपको फाइटरिप्रिषट देना दिखाएंगे कि किस तरह से बारी की मौसम में भी हर इस गुल्दावरी के पौद्धेकों का आप फ्राइटरिप्रिप्रिषट किस तरह से देंगी उसके साथ आज आपको मिलेंगे वह ब्रंचिश की जो कल कि मelगा जितना आपको पहली कि बात कम मिलेगा उतना इंब heed जितनी आपको आपको मिलेगा और मैंने आपको बादा किया था इस सीरीज के पहले कि आप सी भी साल जितनी फूल आपको मिलता है उससे लगभा के दो से तीन बुड़ा ज्यादा फूल आपको लाकर में दिखाऊंगा इसी के साथ आप लोगों में से जो लोग भी हमारे साथ पहले से जुरे हुए है जो लोग मेरे हर एक वीडियो को देखकर स्टेप बाइस्टेप अपने गुल्दावरी के उपर काम कर रहे हैं मैं उनको धनियवाद कहूंगा कि आप मुझे फॉलो कर रहे हैं मेरे हर एक बात को सुन रहे हैं अपने कीमतिवक्त जाया करके तो उनके लिए मैं एक बात जरुकर कहूंगा कि मैं आपको प्रैक्टिकली हर एक चीज दिखाऊंगा ताकि आप मेसे से जो लोग नए गारेनर्स भी है जो एक या दो साल से गारिनिंग कर रहे हैं उनके भी गारेन में गुल्दावरी बहुत ही अच्छा फूल देगा चलिए दोस्तों पहले हम आपक बताते हैं कि आप किस तरह से पिंचिंग करेंगे मैं आपको दिखा देता हूं कि मैंने यहां पर सिफ चार बुल्दावरी की पौदों को ही लिया है क्योंकि सबको में एक साथ नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे पाद लगबग 30-40 पौदे हैं तो एक साथ सबको पिंचिंग करना उस पर फैंटिलेजर देना दिखाना पॉसिबल नहीं है एक विदिवेमें तो मेने परव लिया है ला दिखा देता हूं कि आप उनको कि सप्य से पिंचिंग करेंगे गोदोस्तों पहला पिंचिंग में आप को Whats तो कि कि इस तरह से पिंच करेंगे ताकि इसमें से आपको लगबग तीन से चार ब्रांचेस मिल जाएंगे तो आगे चलकर चार से आठ या बारा या फिर बहुत ही जल्द आपको बढ़ेर सारे ब्रांचेस मिल जाएंगे जितनी ज्यादा आपको ब्रांचेस मिलेंगे उतना ही ज्या तो चलिए दोस्तों पहले हम आपको दिखा देते किस तरह से पिंचिंग करेंगे आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें यह उपर की तरफ यह दो पत्या है इन दोनों पत्यों को लेकर सिब अगर पिंचिंग करेंगे आप तो इसकी जो नीचे है इन दोनों पत्यों से ही सिब आपको ब्रांच मिलेगा तो आपको पिंचिंग किस तरह से करना होगा पिंचिंग आपको इस तरह से करना होगा ताकिसी भी दोनों पत्यों की सही नहीं बलकि इसकी निचले हिस्से में भी जितने पत्या हो उनमें से भी ज्यादा तर की यह जो निचली हिस्से हैं यहां से ब पिंच कर दीजिए इससे क्या होगा इन सभी जो पतिया है इनकी जो ये एकदम जो लगा हुआ है पौदे के साथ जो हिस्सा उस जगह से नय नय ब्रांचे साना शुरू हो जाएगा और एक साथ लगवग आपको तीन चार से ज्यादा भी ब्रांच आप ला सकते इसमें तो इ ज्यादा से ज्यादा एक से डेड़ इंची हाइट है इसका है अभी से मैं इसको पिंच कर रहा हूँ इस साइज से पिंच करने से आपको ब्रांचे भी बहुत ज्यादा मिलेगा तो ये साइज सही है एकदम आपको इसकी पिंचिंग करने के लिए आपको मैं दिखा देता ह और एक को भी इसमें भी आप देख सकते हैं धेर सारे पत्या बगेरा है इसमें देखिए दोस्तों मैंने यहां पर जो यह पहली जो पत्ती इसने छोड़ा है यहां पर यह जो नया पत्तिया है इस पत्ती को लेकर ही मैं इसको पिंच करूंगा इस तरह से पिंच करता जब आते हैं इस बाले में आप देख सकते हैं इस बाले से इनका जो ये जो structure है थोड़ा अलग है ये दोनों अलग variety का है अलग अलग variety की जो गुल्दावरी के पौदे होते हैं उनकी पत्तियों की variety भी अलग होता है उनकी पत्तियों का जो घनत्व है वो भी अलग-अलग होत देखिए दोस्तों चार पत्या है तो इन चार पत्यों को लेकर हम इसको पिंच करेंगे क्योंकि हमें इसकी निचली हिस्टे से हमें इसका दान्चस चाहिए अब देख सकते हैं यह दो नए पत्य छोड़े थे और यह दो सिप आ रहा था तो इनको लेकर मैंने इसका पिंच कर दूंगा यह देखिए यह सिर्फ निकल रहा है अभी अभी तो इसके पास का यह पत्ती है उसे ही लेकर में पिंच कर दिया दोस्तों अब मैंने इन चारों पत्ति जो मेरे पास गुलदावरी के पौद है इन चारों को मैंने पिंच कर दिया है दोस्तों और एक बाद मैं आप आप बता देता हूँ जिस दिन आप पिंज करेंगे के लिए spirit sa aap kis तरह के was a दो देंगे nitrogen जिन fertilizer में होता है उनको आप दीजिएगा क्योंकि गुलदावरी को nitrogen वाला जो fertilizer होता है वो इने बहुत ही ज्यादा पसंद आता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप धेर सारे fertilizer दे रहा है या पिर जिसमें बहुत हाई quantity में nitrogen है उसका मात्रा आप ज्यादा दे रहा है उस वो कोई काम का नहीं आएगा यह अभी छोटे प्लान दे तो आपको बहुत ही सोच समझ कर इसकी ऊपर fertilizer देना होगा क्योंकि दोस्तों अगर आप ज्यादा मात्रा में fertilizer दे देंगे तो आपकी यह छोटे छोटे जो प्लान से यह खड़ाब हो सकते हैं इनकी पतिया जुलत सकता है इससे आपका नुपसान हो जाएगा तो ए इनके ग्रोथ भी बहुत ज्याधा होता है बाक्यों की मुकाबले यह ब्रांचे बहुत ज्यादा प्रडूश करते हैं बहुत जल्ट से जल यह ग्रोफ होता है आप देखी चुके होंगे कि विंटर में जितने भी गुलदावरी के फूल है या कि पूदे है फूल के पूदे है वो सब देख सकते हैं बाकी की मुकावले ज्यादा ग्रोफ लेता है इनको फैटिलाइजर भी ज्यादा चाहिए लेकिन पहले नहीं पहले इनको थोड़ा नाप तोल कर आपको फैटिलाइजर वगएड़ा दे र दूप में रख दीजिए पूरे दिन का धूप इनको मिलना चाहिए दोस्तों आज हम इसको सेकेंड बार फैटिलाइजर दे रहे हैं फर्स्ट पिंचिंग कर रहे हैं आज ही से हम हमारे हर एक गुलदावरी के पौदियों को पूरे सनलाइट में रखेंगे अब नाहीं एक विल्ली से शिए और सबकर हें दूसल्दे के मिट्ति आपको तय्यार करना दिखाया है उस तरह के मीट्ति आप अगर तैयार करेंगे तो इसमें ठहड रहएगा ही नहीं बहुत कम बात्रा में इसमें नमी रहेगा और बारिष के मोसम में आप सभी जानते हैं कि बारिश वह जाने के बाद बारिषो के बाद फॉरान बाद धूंक निकलाता है तो उस बþक क्या होगा धूब जैसे ही निकलायाएगा इनकी अंदर गार्क के रहेगा वो मोईस्टर जल से जल सूख जाएगा और आपकी जा पॉट की मिट्टी है वो सही रहेगा और आपकी गुल्डावरी के पौधों को किसी भी तरह का कोई नूसा नहीं होगा तो दोस्तों चलिया अब हम आपको दिखाते हैं कि आप किस तरह से इनमें फटिलाइजर देंगे दोस्तों फटिलाइजर इस्तिमाल आप जब करेंगे तो जाइफ इसमें इस्तिमाल करेंगे आज तो उसको इसको करने के लिए हम इसकी जो स्वाइल निक्स्टर बनाया थे उसी तरह की हम ले लेंगे देखिए दोस्तों मैंने लगवक्त 50% हम इसमें रेत लिया है हमने 25% कोको पीड और 25% हमने मिट्टी लिया है इसमें हम फट वैद्टि को सब्सक्राइफ कि अपर श्राइइध कर और 26 3 पोड़ा है और उपर भी आप देख सकते हैं कि बादल जमा हुआ है कभी भी बारिश हो सकते हैं तो इसलिए हमें इसको जाइफ लाइजर ही देना होगा तो अब हम इसको क्या मिलाएंगे दोस्तो नाइट्रूजन वाला जो खाद होता है वह हम मिलाएंगे तो हम इसके लिए किस तरह से देंगे दोस्तो ड्राइफ लेजर इस्तमाल करने की तरीका थोड़ा अलग होता है क्योंकि इसका टेमपर लुकृट फैट्रूजन से बहुत ही ज्यादा होता है तो इसलिए हमें इसको बहुत की नाप तोल कर इस्तमाल करना होगा हमने चार पॉर्ट ले लिया ह तो चार पॉर्ट में हम एक-एक मुठी डालेंगे तो उस हिसाब से मैंने इसमें रेशियो करके इन इंग्रियंस को लिया है तो हमें क्या करना होगा हर दो पॉर्ट में एक टी स्पूल हमें यह मस्टच केक का जो जाइए एकदम डास्ट फाइट रेजर है इसको हमको मिला तो इस तरह के दो चम्मच हम इसमें डाल देंगे इस दो चम्मच हम डाल देंगे यहीं इनके लिए काफी होगा इससे ज्यादा देने की कोई जरूत नहीं होगा तो हमें पहले इनको अच्छी तरह से कि इस तरह से मिला लेंगे दोस्तों इसे मिला लेंगे उससे जो दाने हैं वह आपस से बीगे अलग हो जाएंगे इसकी साथ पूरी तरह से बुल मिल जाएगा उससे जो पौदा है है कि अभी बादल जमा हुआ है तो कभी भारी सा सकता है तो अभी अगर मैं इस दूंगा तो यह पूरा भीगा रहेगा तो इसके उपर अगर फिर से पानी गिरेगा तो वह जो फैटिलाइजर रहें वह मिट्टी के अंदर से बारीश के पानी के साथ धोकर निकल जाएगा व तो कुछ जो हे इसके अंदर पानी धृत थोड़ा बाहर आ जाएगा थोड़ा सफट लगेगा इसके पानी लगए है तो मिलेगा अगर लिकृइद भी डालेंक दो पूरा दोके निकला निकलाएगा इसका कोई काम कर नहीं रहेएगा वह तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों एक-इक मुठी लेंगे और इसमें डाल देंगे हम जरो की पास भी जाएगा तो कोई नुक्सान नहीं करेगा आप इस तरह से एक-ईक मुठी-डाल दीजिएगा हर एक पोदे में एक-एक मुट्टी दीजिएगा तो काफी होगा इसके लिए और इसमें इसको फेटिलाइजर बगेरा भी पूरा मिल जाएगा तो इस तरह से डाल दीजिए और अभी बारिस का मौसा में आज सुभाई यहाँ पर बारिस हुआ है तो मैंने जो प्वाट का मिट्टी है यह थो है यह फैटिलाइजर को मिला कर यह थोड़ा भीग जाए क्योंकि दोस्तों हवा चलने की बज़ा से यह जो एकदम सूखे चीज है यह उरने लगते हैं तो यह सूखे मिट्टी हो या सूखा रेत हो या फिर कोको फीट हो यह उलकर इससे बाहर चला जाएगा तो क्या पूरा पानी देंगे देखिए दोस्तों मैंने बस आधा मग पानी लिया है लेकिन पूरा पानी भी में नहीं दोंगा मैं बस इसकी उपर से इस तरह से दूंगा बस यह जो मिट्टी बगरा दिया है यह जो रेत बगरा हमने दिया थोड़ा भीग जाए तकि हवा के साथ उ नाइट्रूजन वालक हाथ पसंद है वैसे इसको ढूल भी बहुत ही पसंदाता है आप इसे अगल कार देंगे और साति यृद्धं दूप में रखेंगे तो यह बहुत अच्छी तरह से इसी के साथ आपको हमेशा इसकी उपर ध्यान रखना होगा कि इसकी जो मित्टी है आप लोगों में से जो भी मिट्टी तयार किया है मेरे वीडियो को देखकर मैंने जो मिट्टी के ऊपर वीडियो बनाया तो उसे देखकर उनकी पॉर्ट में पानी कभी भी नहीं जमेगा लेकिन जो लोग उससे पहले मिट्टी तयार करके गुल्दावरी की जो कटिंग से लगाये थे खराब हो सकता है आप कोशिष कीजिएगा जब आपकी जो कटिंस की आपने जिस मिट्षी में लगाए है वह जब सूख जाए तो कोशिष कीजिएगा आप तुरंद उसकी मिट्षी को चेंज कर दे क्योंकि अभी अगर आप चेंज कर सकते हैं तो बहुत ही अच् लगा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों अपने हर एक गुल्दावरी की प्लैन की अच्छे सा क्यार रखिएगा मिलेंगे हम फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए देखते रहें गारे नौले जिके बाकी वीडियोस को चलता हूं दोस्तों